हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे इस नए वीडियो में और हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है द हीलिंग हैंड्स। गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं massage for knee pain relief. Guys, जैसे कि आप सभी लोग जानते हो, अभी हमारा Knee Pain Relief का सीरीज चल रहा है और इसके रिलेटेड हमने काफ़ी सारे वीडियो बना के हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। फिर चाहे वो ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, पटेलोफेमोरल सिंड्रोम हो, यंग एडल्ट में Knee Pain क्यों ज़्यादा होता है उसके रिलेटेड हो, या और भी नी के रिलेटेड जो भी टॉपिक्स है उसके ऊपर हमने काफ़ी सारे वीडियो बना के चैनल पे डाल दिए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे वो सारे वीडियो नहीं देखे, हमारे Knee Pain Relief सीरीज नहीं देखी, तो आप लोगों के लिए उस सारे वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ पे जाके जरूर चेक कीजिए। तो गाइस, जब Knee Pain की बात आती है और स्पेशली उसमें अगर Knee Pain में Massage therapy की बात आती है तो उसमें काफ़ी ऐसी चीज़ें होती है जिसको लेके आज भी लोगों में बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन है। तो सबसे पहला पॉइंट ये होता है कि जब भी Knee Pain की बात होती है या उसमें मसाज करने की बात होती है तो काफ़ी लोगों को ये लगता है कि अगर हमने हमारे Knee Joint को मसाज कर लिया इसका मतलब हमारा Knee Joint ठीक हो जाएगा। बट गाइज, आपके Knee Joint के साथ साथ आपको जो भी मसल्स आपके Knee Joint के ऊपर काम करते हैं, फिर उसमें क्वाड्रिसेप मसल या हैमस्ट्रिंग मसल हो या फिर काफ मसल हो, इन सारे मसल को भी आपको मसाज देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब इसका मतलब ये नहीं होता कि बस हमने Knee Joint को मसाज कर लिया इसका मतलब हमारा नी ठीक हो जाएगा, बट उसके साथ साथ आपको आपके मसल के ऊपर भी काम करना पड़ेगा। अब सेकंड पॉइंट ये आता है कि काफी लोगों को ये समझ में नहीं आता कि उनको Knee Pain हो रहा है तो कब मसाज करनी चाहिए और कब मसाज नहीं करनी चाहिए। तो गाइस, इसका बहुत सिंपल रूल होता है, अगर आपका Knee Pain हो रहा है और आपका Knee Pain अगर किसी इंजरी की वजह से हो रहा है, जैसे कि आपका अभी तक Knee Pain नहीं हो रहा था बट आपका एक्सीडेंट हुआ, उस केस में आप अगर गिर गए हो नी के ऊपर, या आपके नी में कुछ मसल इंजरी की वजह से या फिर कुछ ligament इंजरी की वजह से आपका Knee Pain हो रहा है, और सबसे बड़ी बात अगर आपके नी के ऊपर बहुत ज़्यादा Swelling है, Redness है, तो उस केस में आपको मसाज नहीं करना। गाइस, जब तक आपका Swelling कम नहीं होता, आपका Redness, आपका जो भी वहाँ का इन्फ्लेमेशन कम नहीं होता, तब तक आपको वहाँ पे मसाज नहीं करना है। तो उसके लिए आप बेटर वे क्या कर सकते हो, आप वहाँ पे आइसिंग करो। जैसे आप वहाँ पे आइसिंग करते हो, आइसिंग से वहाँ का इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगा, उसके साथ वहाँ का Swelling भी कम हो जाएगा। तो एक बात सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, आपका नी अगर Swelling कंडीशन में वहाँ पे बहुत ज़्यादा सूजन है तो आपको वहाँ पे मसाज नहीं करनी। अब क्या होता है, काफ़ी बार क्या होता है, हम नी के ऊपर गिर जाते हैं तो वहाँ पे इंटरनल Swelling नहीं होती, इन्फ्लामेशन नहीं होता, बट काफ़ी टाइम हमारे जो नी के अराउंड स्किन होती है वहाँ पे कुछ चोट लगने के चांसेस होते हैं। अगर आपके नी के अराउंड कुछ चोट लगी है, वहाँ का स्किन डैमेज हो चुका है, तो उस कंडीशन में भी आपको वहाँ पे मसाज नहीं करनी। अब आता है कि मसाज कब करनी चाहिए। तो गाइस सिंपल होता है, फिर जब आपका Knee Pain काफ़ी दिनों से चल रहा है, आपका कोई पास्ट हिस्ट्री नहीं है, जैसे एक्सीडेंट नहीं हुआ है, कुछ सर्जरी नहीं हुई है, या बस आपके कुछ रॉन्ग पोजीशन की वजह से, आपके मसल वीकनेस और इम्बैलेंस की वजह से, मसल स्टिफनेस की वजह से आपका Knee pain हो रहा है जो काफ़ी दिनों से चल रहा है, उस केस में आप मसाज कर सकते हो। तो गाइज ये मसाज करने के जैसे मैंने बताया कि नी के साथ साथ हमें मसल्स को भी मसाज करना होता है, तो बस आज की वीडियो में मैं आपको बस Knee joint का मसाज सिखाऊंगा, क्योंकि अगर मैं पूरा इस वीडियो में कवर नहीं कर सकते क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो इसके हम दो पार्ट लेके आएंगे। फर्स्ट पार्ट मतलब आज का पार्ट जो है, इसमें आपको Knee joint के अराउंड कैसे मसाज करना होता है, किन चीज़ों का ख्याल रखना है और कैसे हम अपने मसाज टेक्निक से हमारा Knee pain को कम कर सकते हैं, ये देखेंगे। इसका जो हम सेकंड पार्ट लेके आएंगे उसमें मैं आप लोगों को हैमस्ट्रिंग मसल, काफ मसल और हमारा जो क्वाड्रिसेप मसल होता है उसको हम कैसे मसाज दे सकते हैं और उसकी हेल्प से कैसे हम Knee pain ठीक कर सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कीजिए और शेयर तो ज़रूर कीजिए। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे, वहाँ का जो बेल आइकन के बटन को दबाओगे तो जैसे मैं सेकंड इसका पार्ट अपलोड करूँगा आपको इमीडिएट नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगा। तो चलते और देखते हैं कि कैसे हम हमारे Knee joint को हेल्दी रखने के लिए, उसको पेन फ्री रखने के लिए कैसे उसको मसाज करें। तो गाइस अब हम शुरू करते हैं कि कैसे हम अपने Knee joint को मसाज करके उसको हेल्दी रख सकते हैं। अब मसाज करने के लिए आपको क्या है, बस एक बेडशीट या चादर के ऊपर नीचे बैठ जाना है, अपने पैर को सीधा करना है। सेकंड थिंग उसके लिए हमें चाहिए होता है ऑयल। तो गाइज सबसे पहले हमें क्या करना है, हाथ के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लेके दोनों हाथों के ऊपर रब करके बस आपने Knee joint के ऊपर ऐसे सब तरफ से लगा देना है, ठीक है। वीडियो को अच्छे से देखिए गाइज, अगर आप में आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आएगी कि वीडियो को फिर से बार बार देखिए, रिपीट कीजिए, तब आपको सारी चीज़ें, सारी आइडिया क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अब Knee joint की अगर मैं बात करूंगा तो Knee joint मतलब बस इतना नहीं होता, यहाँ से दो तीन फिंगर नीचे, तीन फिंगर ऊपर साइड में, ये पूरा जो होता है हमारा, इसको हम Knee joint बोलते हैं। जो हमारा सेकंड पार्ट आएगा उसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे काफ मसल को, क्वाड्रिसेप मसल और हैमस्ट्रिंग मसल को हम अ, मसाज के थ्रू रिलीज करेंगे, जिससे हमारा Knee pain होगा वो हंड्रेड परसेंट चला जाएगा। तो पार्ट टू बिल्कुल मिस ना करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो गाइज किसी भी मसाज में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहले होता है वो वार्म अप। हमें मसाज करने से पहले हमारे मसल्स का या जॉइंट का वार्म अप करना बहुत अच्छे से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सेकंड थिंग जो हमारा मेन स्ट्रोक आती है वो, और थर्ड चीज़ होता है उसका कूल डाउन। तो जैसे हम फिटनेस एक्सरसाइजेस में भी करते हैं वैसे मसाज में भी कुछ प्रोटोकॉल हमें फॉलो करने पड़ते हैं।
ठीक है, अब मसाज के लिए हम शुरू करते हैं हमारा वार्म अप। तो बस आप क्या करो, ऑयल थोड़ा लगा के आपने जो फिंगर्स होते हैं उससे जो साइडवेज होते हैं जॉइंट के, Knee joint के, उसके ऊपर हल्के से आगे की तरफ और पीछे की तरफ ऐसे आपको रोटेट करना है। गाइज इसमें प्रेशर बिल्कुल नहीं लगाना, वार्म अप में हम प्रेशर बिल्कुल नहीं लगाते, बस हमारा जॉइंट के अराउंड जितने भी लिगामेंट्स होते हैं, मसल्स जो भी वहाँ पे इंसर्ट होते हैं, उन सबको हमें वार्म अप करना होता है, इसलिए प्रेशर कम रहेगा। अब धीरे से आपको नीचे की तरफ थोड़ा शिफ्ट होना है। आप चाहे तो एक हाथ से भी कर सकते हो, बट मेरे को दो हाथ से कंफर्टेबल होता है तो दोनों हाथ से भी करना कोई प्रॉब्लम नहीं। काफ़ी लोगों की स्किन क्या होती है, ड्राई होती है, तो जब भी आप उसको ऑयल लगाते हो तो ऑयल को इमीडिएट ड्राई कर देती है, मतलब ऑयल को खींच लेती है, इसलिए आपको बार बार थोड़ा ऑयल लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब गाइज जैसे मैंने दोनों फिंगर को यहाँ पे रख रहा हूँ, तो उसके साथ साथ मेरे जो दोनों थंब है उसको यहाँ पे रख रहा हूँ। तो मैं एट ए टाइम अभी तीन जगह पे मसाज कर रहा हूँ, ठीक है, इस साइड, इस साइड और दोनों थंब से ये वाली साइड। अब आप थंब को ऐसे भी रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो, जैसे आपको कंफर्टेबल कंफर्टेबल लगेगा वैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब थोड़ा नीचे की तरफ शिफ्ट होते हैं, अब थंब को निकाल देते और नीचे की तरफ शिफ्ट होके बस फिबुला और टीबिया की साइड में इसको मसाज करते हैं। अब ये हो गया हमारा फर्स्ट स्ट्रोक, जिसमें हम बस सीधे डायरेक्शन में कर रहे थे, आगे की तरफ और पीछे की तरफ। अब सेम टेक्निक से हम इसको बस सर्कुलर इसमें रोटेट करेंगे। अगेन आपको फोर फिंगर यूज़ करने और सर्कुलर आपको Knee joint को मसाज करना है। ये अभी तक हमारा वार्म अप ही चल रहा है गाइज, ठीक है। अब साइड से होने के बाद हम थोड़ा ऊपर की तरफ यहाँ पे थोड़ा वार्म कर लेंगे। तो आपको क्या करना है, दोनों थंब को ऐसे एक दूसरे के पीछे स्लाइड करना है। अभी तो हो गया, बाहर की तरफ से आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि हम कैसे अपने थंब की हेल्प से हमारे जो भी क्वाड्रिसेप के मसल्स वहाँ पे आके इंसर्ट होते हैं Knee joint के, वहाँ पे उनको धीरे से रिलीज़ करना शुरू कर रहे हैं। मैं आपको इनर साइड से भी दिखाता हूँ।
इस साइड से जो गाइस मसल्स आते हैं उसमें हमारा सबसे इंपॉर्टेंट मसल होता है वास्टस मीडियालिस, जिसको हम वीएमओ भी बोलते हैं, और जो बाहर से आता है उसको हम बोलते हैं, एक तो IT band आता है, सेकंड बाहर से जो आता है वो आता है हमारा वास्टस लैटरलिस। तो दोनों मसल यहाँ पे एक इंसर्ट हो जाते हैं। काफ़ी बार वीएमओ का जो वीकनेस होता है उसकी वजह से और जो हमारा वीएल मसल का जो स्टिफनेस होता है उसकी वजह से काफ़ी बार हमें, अ, हमारा जो नी कैप होता है वो लैटरली शिफ्ट हो जाता है इस साइड में बाहर की तरफ। और इसीलिए जो हमने लास्ट वीडियो बनाया था पटेलोफेमोरल सिंड्रोम का, उसमें हमने इसी के टॉपिक के ऊपर डिस्कशन किया था। आप अभी तक देखा होगा कि मैंने Knee Joint को एग्जैक्टली Knee Joint को अभी तक मसाज नहीं किया, मैं बस उसके साइड में नीचे और ऊपर की तरफ उसको रिलीज़ कर रहा हूँ। तो ये जो पूरा जो एरिया होता है गाइस, काफ़ी बार क्या होता है हमारे क्वाड्रिसेप मसल जहाँ पे इंसर्ट होते हैं उस साइड अराउंड, अ, एडहेजन्स बन जाते हैं और वहाँ पे स्कार टिश्यू फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये भी एक रीज़न होता है कि वो आपके नी के ऊपर प्रेशर क्रिएट करता है और आपको नी पेन दे सकता है। तो ये था हमारा ओवरऑल वार्म अप, ठीक है। अब हमारा जो सेकंड स्टेप रहेगा उसमें हम करने वाले हमारा जो भी पटेला होता है, नी कैप होता है, उसका मोबिलाइजेशन। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले पटेला को नीचे की तरफ ऊपर की तरफ, ये होगा एक direction, left side right side, ये होगा सेकंड डायरेक्शन, देन 45 डिग्री में इस तरफ और इस तरफ, ऐसे छह डायरेक्शन में इसको हमें मूव करना है। तो सबसे पहले आप हमें क्या करना है कि हमारा जो पटेला होता है उसको ऐसे नी कैप को पकड़ के बस नीचे की तरफ लेके जाने, ऊपर की तरफ लेके आने। इसमें आप ये दोनों फिंगर के या दोनों थंब का भी यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो कि मेरा जो नी कैप होता है वो इतना क्लियरली दिख नहीं रहा है, बट फिर भी उसका जो मोमेंट है वो हो रहा है, ठीक है। तो इसके आप 10 काउंट कर सकते हो। इससे क्या होता है जो भी हमारे पटेला नी कैप का जो भी, अ, मोमेंट होता है रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, उसको हम रिस्टोर करने में हेल्प करते हैं। अब उसको साइडवेज, यस, अब इसको हम दोनों इस डायरेक्शन में मूव करेंगे। जो लोग काफ़ी बार कंप्लेंट करते हैं गाइस कि हम नी को फोल्ड करते हैं, सीधा करते हैं, चलते हैं, उस टाइम हमारे नी, नी से आवाज़ आती है, क्लिक क्लिक की साउंड आती है। तो ये हेल्प जो जो मसाज टेक्निक है उससे काफ़ी आपको ये जो प्रॉब्लम होती है साउंड आने की, ये काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाती है। एंड रिलैक्स। तो ये हो गया हमारे नी कैप का मोबिलाइजेशन।
ठीक है, अब इसके बाद जो हमारा स्टेप आता है उसमें हमें क्या करना है, जो भी नी कैप के अराउंड जो भी लिगामेंट्स होते हैं उसको थोड़ा सा फ्री करना है। अब इसको क्या करना है, सबसे पहला चीज़ आपको एक हाथ से अपना जो नी कैप होता है वो फिर ऊपर की तरफ पुश करके रखना है, ठीक है। नीचे से इसको लॉक कर देना है ताकि ये जब भी हम साइड से मसाज करें तो ये नीचे ना शिफ्ट हो जाए, तो इसलिए आपको इसको यहाँ पे लॉक करके रखना है। और दोनों आपको ये थंब और ये फिंगर इसे क्या करना है, साइड में आप देख सकते हो ऐसे रब करना है धीरे धीरे। इसको अगर काउंट के हिसाब से मैं बोलूँ तो आपको ट्वेंटी फाइव काउंट्स या बीस से पच्चीस काउंट तक आप इसको रब कर सकते हो। इसका कोई ऐसे कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं होता, बट जितना आपको कंफर्टेबल लगेगा आप इसको मूव कर सकते हो। प्रेशर थोड़ा कम रखिएगा इस, अगर आपको पेन हो रहा है ड्यूरिंग this process तो आप प्रेशर थोड़ा कम कर दीजिए हाथों का। अगर आपको कंफर्टेबल लग रहा है तो आप धीरे धीरे इसका प्रेशर भी बढ़ा सकते हो। एंड रिलैक्स, इसको फिर से खोल देते हैं, सॉरी। अब जो प्रोसेस हमने ऊपर की तरफ किया था उसको सेम नीचे की तरफ करेंगे। हमने पहले इसको लॉक किया था और ये वाला किया था, अब इसको हम इधर लॉक करेंगे नीचे की तरफ और ये साथ से इसके जो अराउंड जो भी एडहेशंस होते हैं उसको ब्रेक करने की कोशिश करेंगे। ये आप सेल्फ भी कर सकते हो गाइस, बहुत ईजी होता है। अगर आपको सेल्फ करने में दिक्कत आ रही है तो आप ये वीडियो किसी को दिखा के उसकी हेल्प से आप किसी और का भी सपोर्ट लेके मसाज कर सकते हो। एंड रिलैक्स। अब हो गया दोनों साइड से। अब हमें क्या करना है, हमारे नी कैप को इस डायरेक्शन में लॉक करके अपने दोनों फिंगर को इस साइड से मसाज करना है। फिर इस साइड से लॉक करके एंड रिलैक्स। अब दोनों थंब के सहारे से हेल्प से आपको पूरा Knee Joint को सर्कुलर। अगर ये करते टाइम कभी भी आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो इसको इमीडिएट रोक दीजिए, धीरे धीरे कीजिए, एक दिन में नहीं होगा।
अब गाइज और एक चीज़ होती है, काफ़ी लोग क्या करते हैं, नीचे की तरफ काफ़ी लोगों के यहाँ पे पेन होता है, वो अगर हमारा हैमस्ट्रिंग मसल काफ़ी टाइट हो गया तो उनको यहाँ नीचे एकदम से नीचे पेन होने के चांसेस होते हैं। बट गाइज मेरा सजेशन ये रहेगा कि कभी भी आप Knee Joint को अगर मसाज कर रहे हो, चाहे फिर वो किसी भी, अ, मसल्स को कर रहे हो, जॉइंट को कर रहे हो, तो ये वाला जो स्पेशली नीचे का एरिया होता है जो बहुत सॉफ्ट होता है, वहाँ पे बिल्कुल प्रेशर नहीं देना। वहाँ से काफ़ी सारे ब्लड वेसल्स जो भी हमारे नर्व्स होते हैं वहाँ से क्रॉस होते हैं, तो उसमें डैमेज होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। इसलिए कंपलसरी पर्टिकुलर एग्जैक्टली नीचे आपको कभी भी प्रेशर नहीं देना। आपको बस, अ, फिंगर की हेल्प से धीरे से उसको ऐसे आप धीरे धीरे उसको, अ, मसाज कर सकते हो, बट कंपलसरी आपको कभी भी वहाँ पे प्रेशर नहीं देना। अभी आप इसको सर्कुलर भी कर सकते हो। इस सारे प्रोसेस में मैंने बिल्कुल भी प्रेशर अप्लाई नहीं किया, मैंने एकदम से धीरे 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 जो भी हमारे एडहेजन है उसको ब्रेक करने की कोशिश की। अब इसको कूल डाउन की तरफ लेके चलते हैं गाइस। दोनों हाथों को ऑयल रब करके अब बस दोनों हाथों से ऐसे स्ट्रोक्स ले सकते हो। ये बहुत इफेक्टिव है गाइस, बट, बट बस Knee Joint को मसाज करके कुछ नहीं होगा। इसमें आपको 50% रिलीफ तो मिलेगा, बट अगर आप पूरा आपके हैमस्ट्रिंग मसल, क्वाड्रिसेप मसल और काफ मसल को भी रिलीज करते हो तो वो सब कॉम्बिनेशन होके आपको 100% रिलीफ मिलेगा। जो भी मैराथन रनर्स होते हैं, जो भी जिम में जाते हैं, सब लोग ये अप्लाई कर सकते हैं, काफ़ी हेल्पफुल है। और फिर से अगर आपको ऑयल चाहिए तो आप नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करें, ऑयल के ऑर्डर ले लें, ये हमें आपको पूरे इंडिया में कहीं भी डिलीवर कर देंगे।
तो गाइज कैसा लगा वीडियो? I hope ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। जो भी टेक्निक मैंने अभी आपको बताई कि Knee Joint को हम कैसे मसाज कर सकते हैं, क्या किस चीज़ों का ख्याल रखना है, कैसे ऑयल अप्लाई करना है या कैसे उसको स्ट्रोक लेने हैं। तो गाइज I hope आपने ये वीडियो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि इसका सेकंड पार्ट बहुत जल्दी आने वाला है। तो गाइज मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।